हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ATS CLASSES में। R S KHURMI का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बुकलेट में डिस्कस करने वाला हूँ। लेक्चर वाइज लेक्चर आपको धीरे धीरे जितने भी सारे सब्जेक्ट वाइज जो क्वेश्चंस दिए गए हैं आपके R S KHURMI में, वो सारा कुछ अब डिस्कस करूँगा। ये सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो होते हैं आपको, आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होंगे। वो सारे स्टूडेंट्स जो railway JE की जो अभी अपकमिंग वैकेंसी आने वाली है, न्यू ईयर में कंफर्म है कि वो आ ही जाएगी, उनके लिए तो ये बहुत ही बेनिफिट है। और जो फ्यूचर में प्री, Ssc je की प्री का एग्ज़ाम देने वाले हैं या कोई स्टेट लेवल का JE वगैरह का अगर आप एग्ज़ाम देते हो या आप एन टी पी सी सेल किसी भी अगर पीएसयू के अगर आप एग्ज़ाम देते हो, तो ये सारे एग्ज़ाम्स में जो होते हैं क्वेश्चंस डायरेक्ट पूछे जाते हैं इस बुक से। आपका यहाँ से बेनिफिट ये होने वाला है कि जितने भी सारे क्वेश्चंस मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा, उस क्वेश्चन से रिलेटेड अगर फ्यूचर में मतलब, आ, पास्ट में अगर वो क्वेश्चंस पूछे गए होंगे किसी भी एग्जाम में, तो वो भी मैं यहाँ पे डिस्कस कर लूँगा। मतलब ये कुल मिला के आप ये बोल सकते हो कि कम टाइम में आपको यहाँ पे बहुत ही सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पे कवर करने को, आ, मिलने वाला है। तो वीडियो आप देखना स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखो, और वीडियोस कंटिन्यूअस आपकी आएगी, सारे सब्जेक्ट की आएगी। सबसे पहले मैंने अभी Thermodynamics जो थर्मल का पोर्शन है वो स्टार्ट किया हुआ है। धीरे धीरे Thermodynamics, फ्लूइड मैकेनिक्स, उसके बाद स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल, सबकी आपको धीरे धीरे, आ, जो है क्वेश्चंस की जो है लेक्चर आपको मिलने लगेगी। तो चलिए हम लोग लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। इसमें देखो हर एक लेक्चर में मैं 1 से 25 क्वेश्चन ही ऐड कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस कम रहेंगे, प्लस और जब मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी डिस्कस करूँगा तो कुल मिला के आपके 30 से लेकर 40 क्वेश्चंस आपके बन जाएँगे। तो भाई ज़्यादा टाइम जैसे आपका वेस्ट भी ना हो, कम टाइम पे आप ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या, आ, मिले, आउटपुट मिले, वो यहाँ पे मैं करने वाला हूँ। आप सिर्फ थ्योरी को पोर्शन जो होता है उसको अपने घर में अच्छे से पढ़ना, आ, जो आपका, आ, जहाँ से भी अपने थ्योरी पोर्शन का नोट्स अगर आप बनाते हो उसको अच्छे से पढ़ो और लेक्चर देख लो, मोर देन सफिशिएंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर 1 से। क्वेश्चन नंबर 1 क्या है देखो, अ डेफिनेट एरिया और a space where some thermodynamic process take place is known as. देखो एक कोई ऐसा एरिया, ठीक है, या कोई स्पेस जिसके अंदर Thermodynamics का प्रोसेस हो रहा होगा, तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या, उस चीज़ को हम लोग बोल देते हैं आपका Thermodynamics सिस्टम बोलते हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि Thermodynamics सिस्टम क्या होता है, it is a fixed mass, ठीक है, और रीजन, रीजन मतलब कोई भी क्षेत्र, in a given space where our area of interest is focus, मतलब जहाँ पे आपको स्टडी करना है जिसके बारे में, तो वो आपका क्या हो गया, सिस्टम हो गया। जैसे कि मेरे लिए मोबाइल का जो आपका स्क्रीन दिख रहा है, ये क्या हो गया, एरिया ऑफ इंटरेस्ट, इसके बाहर मैं कुछ लिख नहीं सकता हूँ, तो ये मेरे लिए क्या हो गया, क्या हो गया, ये मेरे लिए हो गया आपका सिस्टम। और सिस्टम के अलावा जो भी कुछ बाहर आता है उसको बोलेंगे क्या, सराउंडिंग बोलेंगे।
और इस सिस्टम और सराउंडिंग को जो सेपरेट करता है ये लेयर, तो उस लेयर का हम लोग क्या नाम देते हैं, इसको हम लोग बोल देते हैं कि boundary. It is the separation layer between system and surrounding, ठीक है। उसके बाद आप टाइप्स ऑफ सिस्टम पढ़ते हो, अलग अलग टाइप्स, जैसे ओपन सिस्टम हो गया आपका, क्लोज सिस्टम हो गया एंड आइसोलेटेड सिस्टम। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ये पूछे जाते हैं एग्जाम में, जितने भी पावर प्लांट में जो डिवाइस यूज़ होते हैं कौन कौन से, चाहे टरबाइन हो गया, कंडेंसर हो गया, पंप हो गया, बॉयलर हो गया, ये सारे कैसे डिवाइस, ये सारे ओपन सिस्टम डिवाइस है। मतलब ओपन सिस्टम डिवाइस वो होते हैं जिसमें मास और एनर्जी दोनों ही सिस्टम के अंदर आ भी सकती है और जा भी सकती है। जैसे टरबाइन हो गया, आपका बॉयलर हो गया, ठीक है, आईसी इंजन जो आपका बाइक वगैरह का इंजन होता है, उसमें देखो फ्यूल और एयर का मिक्सचर आता है और जलने के बाद बाहर भी चला जाता है, उसमें एनर्जी और मास दोनों का इंटरेक्शन होता है। क्लोज सिस्टम में क्या होगा, ओनली एनर्जी का इंटरेक्शन होने वाला है, मास उस सिस्टम से बाहर आपका नहीं जाएगा। और आइसोलेटेड सिस्टम वो हो गया जहाँ पे ना ही आपका एनर्जी बाहर से आएगी और अंदर से जाएगी, ना ही मास बाहर से आएगा और अंदर से जाएगा। तो जैसे आपका जो हमारा यूनिवर्स है, यूनिवर्स में जितना भी कुछ एग्जिस्ट करता है इस दुनिया में वो क्या यूनिवर्स है। तो भाई यूनिवर्स से ना कोई भी चीज़ बाहर जा सकती है, ना कोई भी चीज़ अंदर आ सकता है, ठीक है। तो universe is the best example of isolated system. तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, थर्मोडायनेमिक सिस्टम। तो क्वेश्चन नंबर वन का आंसर ए हो गया। सेकंड क्वेश्चन क्या है, a close system is one in which heat and work crosses the boundary of the system but the mass of the working substance does not cross the boundary of the system. ठीक बोल रहा है, क्योंकि हमें पता है कि हीट एंड वर्क जो होता है ये बाउंड्री फिनोमिना होता है और क्लोज सिस्टम में जो होता है मास जो होता है बाहर नहीं जा सकता है। This is the correct option. तो ये आपका सेकंड का आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो क्या है, an open system is one in which. तो ओपन सिस्टम में क्या होता है, जहाँ पे आपकी मास और एनर्जी दोनों ही आ सकते हैं और जा सकते हैं। तो ऑप्शन देखते हैं इसमें क्या होगा कि both the heat and work as well as mass of the working substance crosses the boundary of the system. तो इसका आंसर क्या हो गया, थर्ड का सी हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एन आइसोलेटेड सिस्टम। तो आइसोलेटेड सिस्टम वो सिस्टम होती है जहाँ पे ना ही मास और ना ही आपकी एनर्जी सिस्टम के अंदर ना ही आ सकती है और ना ही बाहर जा सकती है। जिससे इसका एग्जांपल मैंने अभी यूनिवर्स बताया था। तो इसमें क्वेश्चन नंबर फोर क्या पूछ रहा है कि in an isolated system neither the heat and work nor the mass of the working substance crosses the boundary of the system. तो ये सही है, इसलिए इसका आंसर ए हो जाएगा। फाइव देखो क्या है, and in an extensive property of a thermodynamic system. अब देखो Thermodynamics की जो प्रॉपर्टी है ना वो दो तरह की होती है। प्रॉपर्टी क्या होती है, किसी भी सिस्टम का अगर स्टेट को डिफाइन करना है, स्टेट मतलब कि भाई उस सिस्टम की क्या कंडीशन है, तो उसको प्रॉपर्टी पता होना चाहिए ना। सपोज ये पॉइंट वन है तो भाई इस पॉइंट पे प्रेशर कितना है, पी वन है, टेम्परेचर टी वन है, तो ये क्या हो गया, ये इस किसी भी सिस्टम की कंडीशन को अगर पता करना, मतलब स्टेट को पता करना है तो हमें प्रॉपर्टीज़ की रिक्वायरमेंट होती है। ये आपको समझ में आ गया। तो प्रॉपर्टी भी दो तरह की होती है, एक होती है इंटेंसिव प्रॉपर्टी एंड दूसरा होता है एक्सटेंसिव। इंटेंसिव को जो है इंट्रिंसिक भी बोला जाता है, इसको हम लोग इंट्रिंसिक बोलते हैं और एक्सटेंसिव को एक्सट्रिंसिक बोला जाता है। तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी होता है जो सिस्टम के मास कंसिडरेशन पर डिपेंड ही नहीं करेगा। मतलब क्या है कि अगर यहाँ पे एक हज़ार के जी वाटर रखा गया होगा, ठीक है, तो एक के जी आप वाटर ले लो तो उसकी भी डेंसिटी क्या होगा, वन थाउजेंड के जी पर मीटर क्यू ही होगा, और हज़ार के जी का भी देखोगे तो क्या होगा, सेम होगा। तो ये सिस्टम के मास पे डिपेंड किया, डिपेंड किया नहीं किया। तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी वो प्रॉपर्टी होती है जो सिस्टम के मास कंसिडरेशन पर डिपेंड नहीं करती है। और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होती है, वो डिपेंड करती है। जैसे मान लो वॉल्यूम, वॉल्यूम क्या हो गया, ये एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है। सपोज मान लो कंप्लीट्स का जो वॉल्यूम है ना वन थाउजेंड मीटर क्यू है, तो भाई वन मीटर क्यू रहेगा तो वॉल्यूम कम रहेगा, वन थाउजेंड मीटर क्यू रहेगा तो वॉल्यूम चेंज हो जाने वाला है। तो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी जो होती है वो मास ऑफ the system जो होती है उस पर कंसिडरेशन पे डिपेंड करती है। तो अगर इंटेंसिव प्रॉपर्टी की अगर एग्जांपल की बात करूँ तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी का एग्जांपल बहुत ही फेमस एग्जांपल्स होते हैं, उसको याद रखना। जैसे डेंसिटी हो गया, प्रेशर हो गया, टेम्परेचर हो गया, ठीक है, उसका तो वेलोसिटी हो गया, विस्कोसिटी हो गया, और all specific property. Specific property का मतलब होता है जितनी आपके स्पेसिफिक एंथैल्पी हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका स्पेसिफिक एंट्रोपी हो गया, स्पेसिफिक वॉल्यूम हो गया। स्पेसिफिक जहाँ वर्ड के पहले लग गया तो समझो कि all specific properties are intensive property. Extensive property की बात करो तो ऑल टाइप्स ऑफ एनर्जी, जितने भी ऑल टाइप्स ऑफ एनर्जी, चाहे आप इंटरनल एनर्जी की बात कर लो, ठीक है, इंथैल्पी की बात कर लो, सारे एनर्जी जो होते हैं वो आपकी एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी कहलाते हैं। प्लस उसमें आपका वॉल्यूम भी आ जाएगा, ठीक है, मास भी आ जाएगा। तो ये आपके एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी के एग्जाम्पल हो गया। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि in an extensive property of a thermodynamic system. तो भाई ऐसा ये सब कुछ नहीं होता है, वो सिर्फ प्रॉपर्टी के बारे में बताता है कि एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होता है, जो mass consideration of the system पे डिपेंड करेगा। जैसे कि आपका एग्जाम्पल पे मैंने अभी बताया था, वॉल्यूम हो गया आपका, मास हो गया and all types of energy. इसलिए इसका आंसर क्या होगा, D, none of the above. Question number six देखो, the thermodynamics property of a system is said to be an intensive property. तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी कब बोलते हैं, whole value for the entire system जो होता है, मतलब होल वैल्यू, मतलब मान लो यहाँ पे सपोज वाटर ही रखा हुआ, ठीक है, the sum of their value of their individual part of the system, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। मान लो यहाँ पे कि हर एक मॉलिक्यूल की जो आपकी आ, मास है ना एक के जी है, तो सपोज यहाँ पे एक हज़ार मॉलिक्यूल है, ठीक है, कितने मॉलिक्यूल्स यहाँ पे एक हज़ार मॉलिक्यूल है। तो हमें पता है कि अगर वन मालू वाटर की अगर मॉलिक्यूल है तो उसकी भी डेंसिटी क्या होगी, एक हज़ार पर मीटर क्यू होगा। और अगर हम पूरे वॉल्यूम का भी देखेंगे तो क्या होगा, सेम होगा। तो जो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है वो इंडिविजुअल को जोड़ के नहीं बनता है, वो सिर्फ किसी एक पार्ट को भी थोड़ा सा भी ले लोगे तो वो उसको इंटेंसिव प्रॉपर्टी के बारे में बताता है। अगर सारे इंडिविजुअल पार्ट को जोड़ते हैं तो उससे हमें क्या निकलता है, उससे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी निकलता है। इसलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा कि the thermodynamics property of a system is said to be an intensive property Whose value for the entire system is not equal to the sum of their value of the individual part of the system. Clear, uh, clear है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The property of the system whose value for the entire system is equal to the sum of their value for the individual parts of the system is called extensive. बिल्कुल सही है, क्योंकि जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है ना, ये सिस्टम के अंदर जो मास होगा ना उस पर डिपेंड करेगा। तो इस मास का चाहे वॉल्यूम ले लो, ठीक है, चाहे मास ले लो, तो वो जितने भी, चाहे एनर्जी ले लो, तो वो इंडिविजुअल मॉलिक्यूल्स को जब जोड़ दोगे ना तभी जाके ये आपको मिलने वाला है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा सेवन का, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर एट क्या है कि which of the following is the extensive property of a thermodynamic system. मैंने आपको बताया था एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी जो सिस्टम के मास कंसिडरेशन पे डिपेंड करता है, जैसे कि वॉल्यूम हो गया, मास हो गया, ठीक है, ऑल टाइप्स ऑफ एनर्जी। देखो वॉल्यूम क्या हो गया एक्सटेंसिव, बाकी प्रेशर, टेम्परेचर, डेंसिटी, ठीक है, चाहे आपका, अ, velocity, viscosity, all types of specific property, ये सारे कौन सी प्रॉपर्टी का लाएँगे, ये सारे आपके इंटेंसिव प्रॉपर्टी का लाएँगे। क्लियर है? चलो तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या होगा, बी होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, which of the following is an intensive property. तो भैया देखो टेम्परेचर जो हो गया आपका इंटेंसिव प्रॉपर्टी हो गया, बाकी मास, एनर्जी, वॉल्यूम, ये सारे एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज है। क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर आपका, आ, जो नाइन है उसका आंसर क्या हो जाएगा, इंटेंसिव प्रॉपर्टी के बारे में पूछा ना, तो ये बी हो जाएगा। The specific volume of a system, देखो वॉल्यूम सिर्फ पूछेगा तो वो एक्सटेंसिव होगा, लेकिन स्पेसिफिक लगा दिया तो क्या होना चाहिए, तो all specific properties are intensive properties. इसलिए क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर बी हो गया। The absolute zero temperature is taken as, तो एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर जो होता है ना, ये, ये अगर टेम्परेचर का अगर आपका एक्सिस है तो minus two seventy three degree Celsius जो होता है ये एब्सोल्यूट टेम्परेचर होता है, जिसको बोला जाता है क्या, जीरो केल्विन। और हमेशा क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि टेम्परेचर का ऐसा यूनिट क्या है, तो उसको क्या बोलोगे, टेम्परेचर का ऐसा यूनिट जो होता है आपका वो केल्विन में होता है। सपोज करो ये डिग्री सेल्सियस में आपका टेम्परेचर दिया हुआ है, इसको केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो भैया टू सेवेंटी थ्री से ऐड कर दो, तो ये minus two seventy three degree Celsius is equal to कितना हो गया, ये आपका हो गया जीरो केल्विन। तो जीरो केल्विन क्या हो गया इसका एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर। क्लियर है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is correct. तो इसके लिए थोड़ा सा प्रेशर का एक आइडिया आपको होना चाहिए। देखो एक होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो हमें हमारे बॉडी पे हमेशा लगता है, ठीक है, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ऊपर जाओगे तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या, गेज प्रेशर। और एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर से अगर नीचे आओगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, निगेटिव गेज प्रेशर, या तो उसको हम लोग बोल देते हैं क्या, वैक्यूम प्रेशर बोलेंगे। और ये जो ग्राउंड से आपका जो है ना, ये वाला जो लाइन जाती है, इसको, इस टोटल प्रेशर को बोलते हैं क्या, पी एब्सोल्यूट प्रेशर। तो पी एब्सोल्यूट प्रेशर क्या होता है आपका, ये is equal to होता है पी गेज, ठीक है, P gauge plus P atmospheric.
क्लियर हो गया? तो क्वेश्चन पूछा गया है which of the following is correct. तो एब्सोल्यूट प्रेशर क्या होना चाहिए, gauge pressure plus atmospheric pressure का समेशन होगा, इसलिए आंसर क्या होगा, ए हो गया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का देखो आंसर क्या होगा, the standard value of atmospheric pressure taken at sea level is very important. इससे पता नहीं कितने बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वन ए टी एम को आप लिख सकते हो one zero one three two five pascal लिख सकते हो, ठीक है, या तो one zero one point three two five kilo pascal लिख सकते हो। वन एटमॉस्फेरिक, अ, प्रेशर को आप सात सौ साठ M M of H G column, ठीक है, मतलब अगर मरकरी का अगर सात सौ साठ एम एम की जो अगर हाइट में रखोगे और प्रेशर निकालोगे, प्रेशर रो जी एच, तो आपको मिलेगा वन ए टी एम का प्रेशर, या तो ten point three metre of H two O column, ठीक है, एच टू। तो ये सारे क्या हो गया, वन ए टी एम का ही वैल्यू हो गया। क्वेश्चन देखो, the standard value atmosphere pressure क्या हो जाएगा, one zero one point three bar, और हमेशा याद रखना one bar is equal to होता है कितना, ten raise to power five pascal होता है, और पास्कल का वैल्यू क्या होता है, newton per metre square. Clear है? चलो तो देखो इसमें ये भी सही हो गया, सात सौ साठ M M of H G ये भी सही है, ये भी सही है, इसलिए इसका आंसर डी हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो, the value of one bar in S I unit is equal to, one bar equal to क्या होता है, ten to the power five pascal, और पास्कल का वो हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर डी हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का वैल्यू देखो क्या दिया हुआ, the value of one M M of H G is equal to, देखो प्रेशर निकालना ना, तो प्रेशर कैसे निकला, pressure P is equal to होता है रो जी एच। तो भैया आपको डेंसिटी पता होना चाहिए, मरकरी का होता है तेरह हज़ार छः सौ के जी पर मीटर क्यूब। सपोज करो जी को मैंने यहाँ नाइन पॉइंट एट की जगह टेन ही ले लिया, ठीक है, और एच जी दिया हुआ कितना आपका, देखो यहाँ पे एच कितना दिया हुआ, आ, वन दिया हुआ, वन एम एम, तो ये हो जाएगा ten to the power minus three. तो इसको जब सॉल्व करोगे तो लगभग ये वन, वन थर्टी सिक्स आ रहा है, क्यों, क्योंकि मैंने जी का value nine point eight one ना लेके टेन ले लिया है, ठीक है, इसलिए थोड़ा ज़्यादा आ रहा है। तो ये वाला देखो आंसर ये ऑब्जेक्टिव है ना, तो ये लमसम में क्वेश्चन ऑप्शन सी आ रहा है आपका, तो फिफ्टीन का आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the regarding, the reading of the pressure gauge, ठीक है, गेज प्रेशर कोई एक वेसल है जहाँ पे गेज प्रेशर दिए के रखा ट्वेंटी फाइव बार, और बार को आप पास्कल में कन्वर्ट करना जानते हो, और एटमॉस्फेयर प्रेशर दे के रखा कितना वन पॉइंट जीरो थ्री बार। तो पूछा एब्सोल्यूट प्रेशर, भैया हमें पता है P absolute pressure is equal to जो होता है P gauge plus P atmospheric pressure होता है। तो भैया twenty five one point zero three क्या हो गया, twenty six point zero three bar हो जाएगा, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा सिक्सटीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है, the condition of the temperature and pressure. देखो यहाँ पे आप याद रखना, एक होता है एस टी पी एक होता है N T P. What are these, मतलब standard temperature and pressure, normal temperature and pressure, ठीक है। तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर में जो टेम्परेचर की वैल्यू और प्रेशर की वैल्यू आपको पता होना चाहिए, और नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर में टेम्परेचर की वैल्यू और प्रेशर की वैल्यू पता होना चाहिए। तो दोनों में जो होती है प्रेशर वन एटीएम अप्रॉक्स होता है, ठीक है। तो ये सेम है। बात आती है किसकी, टेम्परेचर की। तो टेम्परेचर यहाँ पर लेता है जीरो डिग्री सेल्सियस, जिसको आप केल्विन में करोगे तो टू सेवेंटी थ्री केल्विन, और यहाँ पे होता है ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस या तो टू नाइन्टी थ्री केल्विन। ये याद रखना, ठीक है। ये आर एस खुर्मी में आंसर गलत दिया हुआ है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का, तो ये जो कंडीशन होता है जीरो डिग्री सेल्सियस और आपका, अ, प्रेशर की, मतलब, अ, सात सौ साठ एम एम ऑफ एच जी का मतलब क्या हो गया, ये वन ए टी एम की बात कर रहा है ना, तो ये होता है standard temperature and pressure. Normal कब होता है, जब टेम्परेचर वहाँ पर ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस रहता है या तो टू नाइन्टी थ्री केल्विन रहता है। क्लियर है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है, the unit of energy in SI unit. भाई एनर्जी का यूनिट क्या होता है, न्यूटन मीटर, या तो उसको क्या बोल सकते हो, जूल बोल सकते हो सिंपली, तो ये, ये हो जाएगा, ठीक है। और वॉट पर सेकंड अगर मान लो दिया हुआ तो ये किसका यूनिट निकलेगा, वॉट का मतलब होता है जूल पर सेकंड, ठीक है, और ये सेकंड सेकंड कट जाएगा तो ये भी जूल का यूनिट होता है, ठीक है। तो next question, question number nineteen देखो क्या है, the unit of power in SI unit. तो पावर हमें पता है एसआई यूनिट क्या होता है इसका, जूल, जूल पर सेकंड, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वॉट बोलेंगे। किलो लगा दोगे भैया तो ten to the power three watt हो जाएगा, ठीक है। तो देखो ये one kilo watt is equal to हो जाएगा कितना, ten to the power three watt. तो इसका आंसर देखो क्या होना चाहिए आपका, ये होना चाहिए आपका सी। क्यों, क्यों किलो का मतलब होता है ten to the power three होता है, ठीक है, और वॉट का मतलब न्यूटन मीटर का मतलब होता है जूल पर सेकंड, ये आपका वॉट में कन्वर्ट हो गया। ये थोड़ा सा भैया आपका चेंज रहता है। One joule is equal to, तो ये वन न्यूटन मीटर हो गया, ठीक है। तो इसलिए ट्वेंटी वन का आंसर ए हो गया। बहुत सारे, अ, लड़के क्या करते हैं, न्यूटन पर मीटर देख के, पर मीटर नहीं होता, न्यूटन मीटर को जूल बोलते हैं। ये छोटी छोटी गलती एग्जाम में हॉल में हो जाती है भैया प्रेशर के कारण, तो ये आपको वहाँ पे ध्यान देना है, ठीक है। The specific heat of water, तो ये होता है कितना फोर पॉइंट वन एट सेवन, मतलब फोर पॉइंट टू भी बोलते हैं। तो स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर की वैल्यू कितना होती है, तो सी इक्वल टू होता है four point two, four point two kilo joule per K G per kelvin. वही अगर स्पेसिफिक हीट अगर आपकी बात करूँ मैं एयर के लिए, तो उसमें कांस्टेंट प्रेशर और कांस्टेंट वॉल्यूम भी आ जाती है, ठीक है, सी पी और सी वी, क्योंकि वहाँ पे स्पेसिफिक हीट जो होती है चेंज होती है, लेकिन वाटर के केस में जो स्पेसिफिक हीट हो रहता है कांस्टेंट रहता है। तो सी पी यहाँ पे कितना लेते हैं, one point zero zero five kilo joule per K G per kelvin, और सी वी जो होता है यहाँ पे zero point seven one eight kilo joule per K G per kelvin. भाई यूनिट भी पूछ लिया जाता है, और ये सी पी सी बी जो होता है ये एयर के लिए है, ये पूछा जाता है, ये एयर के लिए सी पी सी बी ये कांस्टेंट होता है, और सी के लिए आपका ये आपका सी एच टू ओ के लिए, ठीक है। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा आपका देखो ट्वेंटी का हो जाएगा सी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या है देखो कि the thermal value of the thermal capacity and the water equivalent of the substance are the same. तो भाई ये सेम होते हैं क्या? तो चलो आप बताओ ये क्या होगा। तो ये आप थोड़ा चेक करना कि भाई थर्मल कैपेसिटी होता क्या है और वाटर इक्विवेलेंट क्या होता है, ठीक है। उसके बाद ये कमेंट करना। चलो एक क्वेश्चन आपके लिए है, थोड़ा बहुत सारे लोग इस कंसेप्ट आपको पता भी होगा नहीं होगा, लेकिन आप कमेंट करके इसका आंसर जरूर बताना। बाकी मैं यहाँ पे कमेंट के नीचे इसका आंसर जरूर शेयर कर दूंगा, ठीक है। ट्वेंटी फोर देखो, the heat and mechanical energy are mutually convertible, मतलब जो हीट जो रहती है और मैकेनिकल एनर्जी जो होती है एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकती है, तो ये जूल का स्टेटमेंट है, तो इसका आंसर क्या सी हो जाएगा। Which of the following statement is correct, ठीक है। तो देखो the heat and work are क्या, ये बाउंड्री फिनोमिना है, मतलब हीट और वर्क जो होता है बाउंड्री को क्रॉस करके बाहर जाएगी या अंदर आएगी, तो सही है। नेक्स्ट पढ़ो, the heat and work represent the energy crossing the boundary of the system, ये भी सही है। The heat and work are path function, भाई very important, heat and work जो होती है ये दोनों पाथ फंक्शन होता है, तो इसलिए इसका आंसर क्या है ट्वेंटी फाइव का D all of the above. तो ये आपका रहा total twenty five questions, lecture number one हो गया। फिर भी अगर कोई डाउट रहा होगा मन में तो भाई कमेंट करके जरूर पूछना। इसी तरह से लेक्चर बाय लेक्चर करके धीरे धीरे R S KHURMI को हम लोग ख़त्म करेंगे। आप थ्योरी पढ़ो और क्वेश्चंस यहाँ पे लगाओ, फिर मेरे को बताना भाई इंप्रूवमेंट आपका हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। और कुछ सजेशन भी अगर चाहते हो वीडियोज़ में इंप्रूव करने के लिए तो भाई उसके लिए आपके लिए मोस्ट welcome है, आप मेरे को कमेंट करके उसको बता सकते हो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So guys thanks for watching this video.